Hello students, welcome to my YouTube channel. आज मैं इस वीडियो में आपको उत्कर्ष योजना के बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगी। ये योजना आदिम जाति तथा अनुसूचित जनजाति विकास विभाग के द्वारा चलाई जाती है। इस योजना के तहत कक्षा छठवीं में प्रवेश के लिए एग्ज़ाम होता है। तो हम यहाँ पे जो जो आपके लिए मेन इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो जानते हैं। सबसे पहले तो उत्कर्ष योजना क्या होता है, मैं ये छोटा सा बताना चाहूँगी थोड़ा सा। कक्षा छठवीं में स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए प्राइवेट स्कूल में, मतलब आप किसी भी प्राइवेट स्कूल में पढ़ना चाहते हैं तो छठवीं से इसके लिए प्रवेश होता है और छठवीं से लेके बारहवीं तक आपकी पढ़ाई का खर्च, प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई का खर्च ट्राइबल डिपार्टमेंट यानी कि छत्तीसगढ़ आदिम जाति तथा अनुसूचित जनजाति उठाती है। शॉर्ट में बोलूँ तो सीजी ट्राइबल, ट्राइबल डिपार्टमेंट आपका खर्च उठाती है। ये होता है उत्कर्ष योजना, यानी कि सिंपल शब्दों में कहें तो प्राइवेट स्कूल में पढ़ने के लिए गवर्नमेंट आपको खर्च दे करती है आपके लिए। अब आप समझते हैं इसका एग्ज़ाम। देखिए, तारीख ध्यान रखते जाइए, जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ है मैं सिर्फ इस वीडियो में आपको वही बताऊंगी। सात तारीख, सात मार्च को समय बारह से दो बजे तक लिखित परीक्षा होगी। अब अब हम आगे चलते हैं। ये जो सारा कुछ दिया हुआ है ये आपके ज़िले ज़िले में जो स्कूल है ये उनके लिए है, आपके लिए जो जो जानने की चीज़ें हैं मैं आपको यहाँ पे वो वो चीज़ें बता रही हूँ। देखिए, अब छात्रों के चयन का मापदंड क्या होता है, रूल्स, कुछ शर्तें। पहले तो विद्यार्थी छत्तीसगढ़ का मूल निवासी हो, छत्तीसगढ़ राज्य में मान्य अनुजाति अनुसूचित जनजाति वर्ग का हो, सक्षम अधिकारी द्वारा जारी स्थायी जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए और कक्षा पाँचवीं में नियमित होना चाहिए। नियमित छात्र यानी कि रेगुलर स्टूडेंट्स होना चाहिए कक्षा पाँचवीं में, और कक्षा चौथी में अस्सी से अधिक प्रतिशत होने चाहिए और पालक की आय ढाई लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए। और आप ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत तथा नगर पंचायत क्षेत्र के विद्यालय में अध्ययनरत विद्यार्थी इस योजना अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। इसका मतलब आप ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत या नगर पंचायत के किसी विद्यालय में पढ़ रहे होंगे पाँचवीं में, तो वो बच्चे इस योजना का लाभ उठा सकते हैं और वो फॉर्म भर सकते हैं। अब अब देखिए प्रवेश परीक्षा का पैटर्न, प्रवेश परीक्षा का जो पैटर्न है वो क्या रहेगा। आपको छठवीं में प्रवेश दिलाना है, मतलब आप छठवीं में से पढ़ेंगे तो पाँचवीं के विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, हिंदी, पर्यावरण, इसके 20 20 20 20 20 यानी कि टोटल टोटल आपके 100 प्रश्न आएंगे, 120 मिनट का पेपर रहेगा और ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर रहेगा। ऑब्जेक्टिव टाइप मतलब एक क्वेश्चन के पांच ऑप्शन रहेंगे, उसमें से आपको एक चूज करना होगा, गोला लगाना होगा या टिक करना होगा। उसके लिए आंसर कॉपी अलग से मिलेगी गोला मारने के लिए, जिसको हम ओ एम आर शीट कहते हैं, और आप क्वेश्चन पेपर को अपने साथ घर ले जा सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। अब सीट कितनी होती है, ये सीट निर्धारित है, किस जिले के लिए कितनी सीट होगी ये आपको काउंसलिंग के दौरान पता चलेगा, अभी नहीं पता चलेगा। तो एक बात जान लीजिए, चाहे कितने भी बच्चे आवेदन कर लें, जितनी सीट होगी और जो पासिंग का क्राइटेरिया होगा मार्क्स का, उसके अकॉर्डिंग ही प्रवेश दिया जाएगा। अब अब सवाल उठता है कि आवेदन कैसे जमा करना है, Form कहाँ से मिलेगा। पहली चीज़ ध्यान रखिए, दिनांक उन्नीस दो यानी कि 19 फरवरी तक शाम को 5 बजे तक आपको Form भरना है। अब देखिए, विद्यार्थियों द्वारा आवेदन पत्र शाला में जमा करने की तिथि, यानी कि आप जिस स्कूल में पाँचवीं तक पढ़े हैं उस स्कूल में ही जाके आपको Form को भरना है। और डेट याद रखिए 19 तारीख तक, 19 फरवरी तक ही। उसके बाद ये जो सारा कुछ लिखा है यहाँ पे डेट्स, ये आपके लिए नहीं है, ये आप Form भर देंगे उसके बाद वो जो स्कूल के जो प्रिंसिपल या फिर जो टीचर्स होंगे उनको जो करना है ये उनके लिए इन्फॉर्मेशन है। अब आपके लिए क्या है, परीक्षा का योजना होगा, मतलब परीक्षा कब होगी, 7 मार्च को दोपहर 12 से 2 बजे तक। उत्तर पुस्तिका एवं परीक्षा का परिणाम, परिणाम कब आएगा, 9 तारीख को। दावा आपत्ति कर सकते हैं आप 16 तारीख तक। मेरिट सूची 18 तारीख तक आएगी। फिर काउंसलिंग की तिथि पहले से आपको बता दी जाएगी, लेकिन कक्षा प्रारंभ कब होगी ये आपको पता चल चुका है, अप्रैल में होगी। अप्रैल 2021 में ही कक्षा शुरू हो जाएगी छठवीं की। अब देखिए ये रहा Form. अब हम इस Form को कहाँ से डाउनलोड करना है पहले वो समझ लेते हैं। आपको सिंपल जो गूगल आप देखे होंगे, जहाँ पे कभी आपने सर्च किया होगा कुछ चीज़, वहाँ पर जाना है और आपको लिखना है सिंपल शब्दों में Tribal dot C G dot G O V dot in. जैसे आप इसको लिखेंगे, इसके बाद आपके सामने छत्तीसगढ़ ट्राइबल डिपार्टमेंट का वेबसाइट खुलेगा। उसको हिंदी इंग्लिश जिसमें भी आप चाहें खोल सकते हैं। उसके बाद आप सूचना पट्टा में जाइए, नोटिस में जाइए, वहाँ पे पहला नोटिस आपको यही दिखेगा। आपको उसको डाउनलोड करना है और इस Form का प्रिंट आउट निकालना है। आप इसमें देखेंगे कुल आठ पेज हैं, लेकिन आपको ये छठवां, सातवां और आठवां पेज को निकालना है। अब इस Form को कैसे भरना है हम ये भी बात कर लेते हैं एक बार। देखिए ये रोल नंबर यहाँ आपको कुछ नहीं भरना है, यहाँ लिखा है केवल कार्यालय उपयोग के लिए। आपको यहाँ पे अपनी रंगीन फ़ोटो लगानी है, जहाँ वहाँ कक्षा पाँचवीं में पढ़ रहा है कि प्रचारों से स्थापित हो, ठीक है, यहाँ पे आपको लगाना है और अपने फ़ोटो यहाँ पे कलर फ़ोटो, परीक्षा केंद्र का नाम, जिले का नाम, परीक्षा का स्थान, ये सब यहाँ तक आप छोड़ देंगे। ये सब जो है ये आपके लिए नहीं है, ये कार्यालय को करना है। अब देखिए आवेदक का नाम हिंदी में, अगर आपका नाम है रिया सोनी तो आप इसको हिंदी में लिखेंगे रिया सोनी इस वाले जगह में। फिर कैपिटल लेटर में इंग्लिश में लिखेंगे। अब कैपिटल लेटर का मतलब आप सब समझते होंगे, R I Y A Riya, S O N I Soni, ये ऐसा होता है कैपिटल लेटर का मतलब। अब पिता का नाम, पिता का नाम होगा आपके फॉर एग्जांपल राम लखन, तो आप इसे लिख सकते हैं यहाँ पे, जो भी होगा। माता का नाम रुक्मणी, जो भी होगा आपके माता का नाम। जाति, जाति इन दोनों जाति में से यहाँ टिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे अनुसूचित जनजाति पुरा, फिर लिखेंगे। पर यहाँ पे एक ध्यान रखिए, आपको जो भी आप जाति प्रमाण पत्र आपको इसकी फोटोकॉपी यहाँ पे लगानी होगी जो सक्षम अधिकारी के द्वारा जारी की गई होगी। पत्र व्यवहार का पता यहाँ दो लाइन में आपको अपना साफ शब्दों में हिंदी में अपना पूरा पता लिखना है। मोबाइल नंबर यहाँ इस बॉक्स में लिखना है, एक एक शब्द, एक एक बॉक्स में एक एक नंबर आपको लिखनी है। अपना जन्म तिथि लिखना है यहाँ पर, ये देखिए, जैसे कि आपका सपोज करिए दो पाँच टू जीरो जीरो वन होगा, ये लिखेंगे। इसी को शब्दों में लिखेंगे दो मई दो हज़ार एक, ऐसा लिखेंगे। फिर उसके बाद आप पुरुष हैं या लिंग इस बक्से में टिक करेंगे, पुरुष है पुरुष, महिला महिला। कक्षा चौथी का प्राप्तांक, कुल अंक, कुल अंक यानी कि कितने का पेपर हुआ, सपोज करिए 500 का पेपर हुआ और आपको मिले हैं 392, तो यहाँ लिखेंगे 392 प्रतिशत आपका क्या रहा, ग्रेड अगर मिले हैं तो नहीं, नहीं तो छोड़ देंगे, यहाँ पे लिखेंगे प्रतिशत कितना मिला।
पालक की आय, अब यहाँ पे आपको अपने फादर की इनकम लिखनी है, जैसे कि सपोज करिए दो लाख ऐसे लिख देंगे आप। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिए कि आपको यहाँ पे प्रमाण लगाना है, संलग्न करना है, यानी कि आपको अपनी इनकम सर्टिफिकेट, आय प्रमाण पत्र की फ़ोटोकॉपी यहाँ लगानी होगी। वैसे आय प्रमाण पत्र जो है ओरिजिनल भी आप लगा सकते हैं। विद्यालय किसी निकाय के अंतर्गत आता है, मतलब आप ग्राम पंचायत के अंदर आते हैं, नगर पंचायत की, जनपद पंचायत, इसको टिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे। अब शाला प्रमुख द्वारा सत्यापन, ये ये आप चाहें तो भर सकते हैं। वैसे यहाँ पर हाँ देखिए प्रमाणित किया जाता है कि विद्यार्थी श्री या जो भी है, पिता का नाम, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, पिता का नाम लिखना, आप कहाँ के निवासी, आपका ग्राम, विकास खंड, जिला, विद्यालय कौन से में पढ़ा है, में वर्ष में कक्षा कहाँ तक पढ़ी, ये आपको लिखना है। फिर देखिए यहाँ पे आवेदन पालक का हस्ताक्षर दिनांक सहित, यहाँ पे जो स्टूडेंट्स फॉर्म भर रहे हैं उसके पेरेंट्स की साइन रहेगी और साथ में आपको डेट लिखना है। उसके बाद देखिए मैं मैं यानी कि यहाँ छात्र का नाम, उसके पिता का नाम और बच्चे की उम्र, निवासी किस ग्राम का हूँ, किस विकास खंड का हूँ, जिला, ये आप लिखेंगे। फिर यहाँ लिखेंगे मेरा पुत्र ऑब्लिक पुत्री, पुत्री अगर होगी तो पुत्री ने वर्ष 2020 में आदिम जाति तथा विद्यार्थी उत्कर्ष योजना अंतर्गत प्रवेश हेतु आवेदन किया, तो यहाँ 2021 लिखेंगे आप। मैं छत्तीसगढ़ के घोषित करता हूँ कि मैं अनुसूचित जाति जो भी हूँ, मैं आप ये टिक करेंगे यहाँ पे, मैं छत्तीसगढ़ का निवासी हूँ। अब देखिए पिता यदि शासकीय सेवा में है तो कितना आपका आय है, पिता निजी संस्था में है तो कितना आय है, शासकीय सेवा सेवक है तो कितना है, माता, फिर माता, फिर पिता आदि यदि अन्य व्यवसाय में आए हैं तो कितना, परिवार के कृषि का आय कितना, आवेदक की आय कितना, कुल आय यहाँ पे आपको जोड़ के लिखनी है। बात जहाँ जहाँ आपका नहीं रहेगा उसको डैश करके छोड़ देंगे। मेरे परिवार की कुल वार्षिक आय कितना है यहाँ लिख देंगे, जैसे कि दो लाख जो मैंने आपको बताया था, हिंदी में लिख सकते हैं आप। फिर यहाँ पालक का हस्ताक्षर नाम सहित, यानी कि जो आपका रहेगा जैसे कि फॉर एग्जांपल राम लखन, तो आप नाम भी लिखेंगे और यहाँ पर ऐसे साइन भी करेंगे। उसके बाद देखिए फिर इसको पावती, पावती में भी आपको लिखना है श्री कुमारी, आपकी बेटी का नाम जो भी होगा, लड़के का होगा तो श्री, पुती, पुत्र पुत्री जो भी होगी श्री, यहाँ पे फादर का नाम, आपके पिता का नाम, निजी विद्यालय, विद्यालय का नाम, जिला कहाँ का ये लिखेंगे, हेतु दिनांक को प्राप्त हुआ ये आप लिखेंगे, हेतु दिनांक को प्राप्त हुआ मतलब उस दिन की डेट लिखेंगे और यहाँ पे फिर से अपना एक चस्पा कर देंगे, अपना क्या चीज़, पासपोर्ट साइज फोटो फोटोग्राफ, और यहाँ जो लिखा हुआ है प्रचार से सत्यापित हो, यानी कि सील लगा हो आपके प्रिंसिपल का, ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। दिनांक आप यहाँ पे लिख सकते हैं को दोपहर बारह बजे तक संबंधित केंद्र में, ये आप छोड़ देंगे। यहाँ पर ये वाला चीज़ जो है ये देखिए, ये जो है शाला के लिए है, आप बस ये वाला भर देंगे। और ये देखिए, मतलब आपको कुल तीन पेज का फ़ोटो जो है ये प्रिंट आउट निकालना है और इसको Form को भर के आप जिस अभी तक पाँचवीं में जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं वहाँ वहाँ जाके आपको जमा करना है। बस डेट याद रखिए, उन्नीस फरवरी लास्ट डेट है। इस उत्कर्ष योजना का लाभ जो उठाना चाहते हैं वो डेट याद रखिए और Form को इसी तरीके से फिल करके अपने आप जो भी ज़िले में रहते हैं वहाँ पे इसे जमा करके जमा कर दीजिए। और बाकी जो डिटेल्स है मैंने आपको बता तो दिया है, अप्रैल में स्कूल स्टार्ट होगी, ये आप देख सकते हैं। बाकी एग्ज़ाम का पैटर्न और बाकी जो भी डाउट्स आपके होंगे वो सारे इस वीडियो से मेरे अकॉर्डिंग क्लियर हो गए होंगे। तो उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आपको समझ आया होगा और आप लोग के लिए helpful होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और दूसरे भी बच्चों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Thank you so much for watching this video.